विधानसभा के आगामी बजट सत्र को लेकर देहरादून विधानसभा में कार्य मंत्रणा समिति की बैठक आयोजित की गई। इस बैठक में संसदीय कार्य मंत्री प्रकाश पंत, नेता प्रतिपक्ष इंदिरा हृदयेश, विधानसभा सचिव सहित विधानसभा के अधिकारी मौके पर मौजूद रहे। इस दौरान संसदीय कार्य मंत्री ने नेता प्रतिपक्ष के साथ आगामी बजट सत्र को लेकर चर्चा की। वहीं संसदीय कार्य मंत्री का कहना है कि विपक्ष उन्हें सहयोग देगा, इसकी उन्हें पूरी उम्मीद है।
कार्य मंत्रणा समिति में 24 तारीख तक का कार्यक्रम तय किया है, जिसमें विधिवत रूप से 20 तारीख को महामहिम श्री राज्यपाल का अभिभाषण होगा। तीन बजे अभिभाषण के उपरांत सदन बैठेगा और सदन में माननीय अध्यक्ष उसके, उसका वाचन करेंगे और उसके पश्चात निधन के निर्देश में हमारा शोक संवेदना प्रकट की जाएंगी और सदन स्थगित होगा और उसके पश्चात 21 तारीख को सदन विधिवत चलेगा।
वहीं नेता प्रतिपक्ष का कहना है कि विपक्ष जनहित के मुद्दों पर सरकार से सवाल पूछेगा, लेकिन विपक्ष की मंशा कभी भी सदन में व्यवधान उत्पन्न करने की नहीं होती।
नहीं, हमने तो उनसे कह दिया भाई शनिवार इतवार है, यहाँ से आदमी जा तो पाएगा नहीं, एक ही बार जाएगा। आप चाहें तो रख सकते हैं, तो बज, आप चर्चा कर लीजिए, बजट पर चर्चा करिए, सामान्य चर्चा करिए। तो चर्चा क्योंकि सत्तर विधायक तो हैं ही और संख्या बल उनका ज़्यादा है। सत, सत्र के दिनों में विधायक अपनी बात कहना चाहता है, अपने क्षेत्र की बात कहता है, पैसा मांगता है, तो सभी की बात आनी चाहिए। नहीं तो अपेक्षा करते वहाँ की जनता अपेक्षा करती भाई आप तो कुछ बोले ही नहीं, हमारे अस्पताल है आप नहीं बोले। तो इसलिए सैटरडे को भी हम लोगों ने सहमति दे दी है।
इस दौरान पहली बार शनिवार को भी सत्र चलने पर भी चर्चा की गई। आमतौर पर हफ्ते में पाँच दिन ही सदन की कार्रवाई होती है, लेकिन विपक्ष द्वारा इस प्रस्ताव को मंजूर किया गया है, जिसके चलते सहमति से शनिवार को भी गैरसैंण में विधानसभा सत्र चलेगा। Punjab Kesari Tv के लिए देहरादून से कुलदीप रावत की रिपोर्ट।